कर दोस्तों आपके अपने यूटुब चैनल के रप्लोर अठोल में आप सभी कस्वागत है दोस्तों दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे आइस यू के बारे में आइस यू क्या है किस तरह से सेफ रह सकता है तो आइस यू के रिगार्डिंग जितनी वी बात हम करेंगे तो उनको किरपे करके अप ध्यान से सुनिया ठीक है दोस्तों जैसा कि आप कोई मार्केट के अप में देखते हैं कि जो भी कोई है वो रिजिस्ट्रेशन हो जाता है रिजिस्ट्रिशन क्या एक इस तरह से आउस पिसे बारे में सारे discussion हम आज कर रहे हैं सकतल चाह्ता हूं कि आपिक investigating का मतलब होता है कि कॉट करने के लिए को क्या करने के लिए क्या करते हैं कंपनी वाले डृट यह ब्लिक से इखठा करना क्या होता है Directly Fund requirement होता है किसी भी currency को launch करने के लिए और वो हम पबिक से डिरेक्ट ना लेकर के आई-सी ओ के तुर हम लेते हैं BTC के रूप में या इधरेम के रूप में या different coins के रूप में ठीक है तो उसके बाद वो पड़नी के बाद उसको थो टैकनिक लिए जो चीजेंटर यह इस टेकन् सोर्स तो देसिट्र लाइज में के औो प्रूरै важно प्लेक बॉलिक के चानौल में होती है है जिस तरह से पब्लीक उसकी जो क्वरूथ है को पब्ली के आत में होती है जैसे हम ट्रेधिंग करती है तो कोई करन्सी हो तो कहिती हो तो फोग स्रक्स और अपन सोर्स टेंवर होता है कि हम अपना पेइमीन्ट डेटवे वहां से ले सकते हैं जैसे डेय म्रीया तो वहां से हम अपना payment gateway निकाल सकते हैं किसी भी तरह से कोई भी काम हम लांच कर सकते हैं ठीक है जिसा कि coin market cap में आप देख रहे हैं कि जितने coin है उनकी जो लिस्ट है वो दे रखी है 1 to 10 totally 13 to 1500 करण से भी already registered हो रखी है coin market के में जैसे एक iota का आइस्यो आया था ठीक है तो इसमें website announcement explorer left side में जैसे कि आप देख रहे हैं राइट साइड में circulating supply maximum supply तो यह सारी details उस coin के regarding आपको coin market cap के उपर मिल जाएगी अगर details नहीं है उस coin की तो वह coin registered नहीं होगा coin market cap ठीक है आपको ध्यान देने होगी यह बात में हैं ठीक है coin market cap कोई भी coin है उसके पर आप क्लिक कीजिए इस तरह से सारी information आप चेक कीजिए ठीक है जैसा कि website के उपर लिक किया आयोटा की तो यह आयोटा का जो website हो खुल गया है ठीक है काफी अच्छा इस्यों था और अभी market में है और काफी अच्छा इसका काम भी चल लाइक मैं आपको एक एक जम्पल के तोड़ पर बता रहा हूं ठीक है फ्रेंट्स तो जब यह इसका जो आईस्यों आया था काफी ग्रो किया था ठीक है तो उसके बाद क्या है कि जो भी आईस्यो होते हैं डिएक्टली क्या पूंश पॉवली को प्रोफिटी मिलता है अगर हम कम रेट में इसको बाई कर लेंगे जब यह लांच होगा एक्षेंज पर त्रेडिंग में में आएगा तो हम सेल कर सकते हैं उसको वहां से 5-7 गोना प्रोफिटरं कर सकते हैं और इस से डालेक्ली पॉब्लिक को प्रफिट होगा more interest होगा तो कोईन का जो launch होने से पहले क्या होता है जैसे नशी बीस्च होता है जैसा कि मैं जस्ट एक्जम्पल के तुर पर आपको समझा रहा हूं कंपेर कर रहा हूं ठीक है इसी तरह से क्या होता है कि इनिशियल कोई ओफरिंग में टोकन्स निकलते हैं इसके बाद माइनिंग होती है इसके बाद मार्केट के पर रजिस्ट्र होता है फिर ट्रेडिंग में पैसा निकल जाता है ठीक है पांच से साथ गुना प्रोफिट हो जाता है जैसा कि आप देख रहे इंडिफरेंट काइंड के कोई नहीं तो इन कोई में जो भी है उनके आगे इसका टोटल मार्केट सप् तुस्टीम कोईन का जो मार्केट में जिब आय था उसे टाइम की रूप में इसका जो रेट आपक यह काफी कम था जैसा लाप चार्ट से में देढ़ ध्यार है नीचे जिसे छार्ट में जो दिया गए उसके साब साथ को समझा रहा हूं अगर स्टीम का जो आई स्यू है वो हम बाई कर लेते हैं कि आई स्यू आई टोकन के रूप में जैसा कि इसका रेट काफी कम था ठीक है जब यह लांच हुआ तब 0.6 USD के असपास और जब यह मार्केट में आया तब एकदम सिसका रेट 3-4 डोलर चला गया था तो 5-6 गुना प्रोफिट यहां पर हो गया था जिसके पास स्टीम का क्वाइन है ठीक है तो इसी तरह से क्या है कि आइसीओ कौन सबाई करना चाहिए क्या किन किनी बात नों का ख्याल लखना चाहिए तो वह सभी बात बात आपको बता रहा हूं तो आईसीओ के लिए कि क्या है कि कोई मर्केट कैप में उसका रेजिस्टर होना बहुत जरूरी है अगर वह जिन्यून आइसीओ है तो अच् चुका जिसका जिसका टाइम खत्म होच चुका ठीक है उसके बाद यह दूसरी वेबसाइट है ठीक है कोई शेडूल डोटकोम तो कोई शेडूल डोटकोम पर भी डिफरेंट काइंट के जो आईसीओ है वो आलड़ी दिखाई दे रहा है सामने वह आप महां पर जाकर के च डोटनेट तो इसमें भी टाइप के कौईन है आईसीओ है उनकी डिटिल दे रखी है तो आप इनको फोलो कीजिए अगर आप अभी तक नहीं पता है तो ठीक है फिर उसके बाद जो वेबसाइट है आईसीओ डोटकोम है इसके उपर भी न्यूज मिलेगी आपको डिफरें यहां पर मिल जाएगी उसके बाद कोईंट डोटकोम है यहां पर आईसीओ कलेंडर में आप जाएए राइट साइड में ठीक है इस पर क्लिक कीजिए तो आईसीओ की जो लिस्ट है वो यहां पर आपको मिल जाएगी ठीक है पर उसके बाद जैसा की लिस्ट आप देख सकत ठीक है काफी टेक्निकली साउंड है डेली इसका लिमिट है पचास से चारसो कोईन और 26 नुवंबर से स्टार्ट होने वाला है तो काफी दिनों से इसकी मार्केटिंग चल रही है और काफी इस पर डिसकस किया है मैंने स्टडी किया है ट्विटर पर इसका पेज है फेस्बु इन्वेस्टमेंट है अगर आपके पास सो रूपे हैं तो दस रूपे आप इन्वेस्ट कीजिए उससेफिट करन कीजिए प्रेंसिपल बैक कीजिए फिर प्रोफिट से खेलिए हम इसे सेफ इन्वेस्टमेंट कीजिए ठीक है कभी भी किसी भी यूटूबर की ना सुने सबसे पहले आप अपने लेवल पर सारी चीज़ों को देखिए अगर इसमें आपको रिजिस्ट्रेशन करना है तो यह स्पोंसर आइड़ी है क्रेप्टो टेडर्स लेफ्ट यह राइट पोशिशन सेलग्ट करना है फिर यूजर नेम है फिर आपको नेम डालना है इमेल आइड़ी दुबबर डालनी है आपको यह पर मोबाइल नंबर कंट्री और सिटी अगर आप जोइन करना चाहते है त सब्सक्राइब करना चाहते हैं तो आपको अच्छा करना पड़ेगा ठीक है दोस्तों तो आशा करता हूं कि आपको यह सारी जान करिया पसंद आई होगी फ्रेंड्स और आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब किजिए फ्रेंड्स आपको करेंट इन्फोर्मेशन सब्सक्राइब सोषित आपकोक्ता आपको crushing आपको है थे ट